तो हे गाईस कैसे हैं आप सभी, होप यू गाईस आप सब बढ़ी होंगे, दोस्तो आज ये संडे वक्त होता है, हैश्टेक आस्क एवी का जिसमें कि आपके पुछ गए एवी से रिलेटर जितने भी सवाल होते हैं, उनका हम आंसर देने का ट्राइ करते हैं, बाकी दोस्तो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूँ, इसलिए वीडियो का एंटर जरूरी से देखें, और अगर चैनल पर पहली वर आए हैं, तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो, काफी सारी लोग है जो वीडियो देखकर चले जाते हैं, बड़ चैनल को सब्सक्र से आ रहे हैं, और यूपी से इससे पहले 40 ऐसे केस ओलरी मेगनेस एक्स के हमें देखनों को मिल चुके हैं, जो कि एक दो तो मैंने भी आपको वीडियो में बनातर बताया था इससे पहले भी, तो एंपर कंपनी का जूबी अब इलेक्रिक स्कूटर लेने की सोच रहे हैं, प्लीज यार ये इसको ठोड़ा ध्यान से चलाना, बकि यहाँ पर एंपर कंपनी की तरफ से अभी भी कोई भी जवाब नहीं आया है, इस केस के उपर और इससे पहले भी काफी केस हो चुके हैं, जिसके उपर अगेन एंपर कंपनी ने कोई भी रिस्पोंस नहीं दिया है, तो मेरे कोडिंग तो यहाँ पर कंपनी को जरूर से कुछ ना कुछ जरूर से बोलना चाहिए, नेक्स दोस्तों जून मंत के EV सेल रिपोर्ट यहाँ पर आप इन लोगों ने देखी लियोगी, जो कि मैंने अपलोड करके आपको होता ही थी, जो कि जून मंत में काफी ज्या ही मिलती थी, वो 40% से यहाँ पर सीधे ही 15% कर दी है, जिसके चलते सभी ने अपनी अपनी स्कूटर की प्राइज को बढ़ा दिया है, और लोग यहाँ पर आप इलेक्रिक स्कूटर लेने में कतरा रहे हैं, क्योंकि भाई, इनकी कुछ जादा ही प्राइज इंक्रीज हो ग एक लाग के आसपास में अगर सभी एलेक्रिक स्कूटर की प्राइज रखी जाए तो काफी सही रहेगा, वरना तो कोई भी एलेक्रिक स्कूटर यहाँ पर नहीं लेने वागा, नेक्स दोस्तों, एमपल नाम की एक कंपनी है, जिनोंने एलेक्रिक फोर विलर के लिए स्वै बादी जाएगी नीचे से ही, तो इस तरीकी की टेकनोलोजी क्या इंडिया में सर्वाइव कर पाएगी, नहीं कर पाएगी, कमेंट करके जुरू से बताना, नेक्स दोस्तों, इंडिया में फर्स्ट हाइड्रोजन बेस्ट ट्रेन स्टार्ट होने वाली है, जो कि हर्याना जीन्द जिस्टिक से स्टार्ट की जाएगी, जिसकी अनॉंस्मेंट नोर्थन रेल्वे के जनरल मेनेजर सोवन चोधरी ने कर दी है, जो कि नेक्स्ट वियर तक जीन्द एंड सोनिपत के बीच में चलाई जाएगी, तो यहाँ पर यह काफी अच्छी गुड़ने हुज है क्योंकि इंडिया में फर्स्ट हाइड्रोजन ट्रेन यहाँ पर स्टार्ट होने जा रही है, नेक्स दूस्तों जैसे कि आप से भी को पता होगी, टाटा ने अपनी सभी जीतने भी पेट्रोल वाली कार हैं, उन सब को CNG में और यहाँ पर इलेक्टिक में भी कनवर्ट करना स्टार्ट कर दिया है, जैसे कि टाटा नेक्सों, टाटा टीगो, टाटा टियागो, सभी कार आपको CNG, पेट्रोल और EV में भी देखने को मिलती है, तो ऐसे ही आप टाटा अपनी टाटा पंच को पेट्रोल वाली कार को EV में लाने की त्यारी कर रही है, चुकि अरिविंद केजरिवाल जी ने 30 जून को यहाँ पर 200 और नहीं इलेक्टर की बस को हरी जंटी दिखा दी है, जो कि अब आपको दिल्ली की रोड पर देखने को मिलेगी, इससे पहले 300 बस पुब्लिक टार्सपोर्ट के लिए और चल रही थी, जिसके बाद में इनकी टोटल कैप सिटी यहाँ पर 500 बस की हो गई है, जो कि काफी अच्छी बात है, यहाँ पर पॉब्लिक ट्रास्पोर्ट में अगर इलेक्टर विकल यूज होंगे, तो यहाँ पर इदिली का जो पोलुशन है, वो कम किया जा सकेगा, नेक्स दोस्तों यहाँ पर ओवेन कंपनी ओवे और सो एक वीडियो बनाया था, तो वो वीडियो आप जरू से चेकाउट कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर उपर काड में मिल जाएगा, नेक्स दोस्तों गोगो कमपनी के बारे में तो आप लोग जानती है, यह कमपनी अप इंडिया में घु जिसमें कि यह अपने स्वैबिनी स्टेशन का जाल यहाँ पर विचाने वाली है, तो दिरे-दिरे करके गोगो कमपनी यहाँ पर इंडियन मेकर कमपनी जैसे की ओला एथर टीवेस बजाज को खाने वाली है, तो यह थी दोस्तों इस अपते की EV News अपडेट, आप देख ले अलग से जैसे की Ola S1, S1 Pro में हमें मिलता है, ऐसी आपको उसका चार्जर देखने को मिलेगा, नेक्ट यहाँ पर एक और कमिन लेते हैं, सर मैं Ola Care Plus लिया हूँ, और मेरे भी Ola डेमेज हो गई है, बहुत दिन से ट्राइ कर रहा हूँ, सर्विस वेन नहीं आ रही है, तो त सभी को देखने को मिलरी है, तो आप वेट ना करो, इनके सर्विस सैंतर पहुंच जाओ, वहाँ पर जाकर आप अपना स्कूरर ठीक कर वा सकते हैं, नेक्स्ट नहीं पर एक और कमिन लेते हैं, जो एक साल के बाद वहला हमNें review डाला था, उसमें कमेंटствен आया है, इस्कूर has load of issue, पूरा का पूरा software based scooter है, बहुत होगा क्योंकि इनका software को maintain करना पड़ता है, और वो बहुत headache है, यह long lasting नहीं है, तो यहाँ पर software based electric scooter है, यह तो हमें सभी को पता है, ऐसे ही ether है, बट यहाँ पर OLA की case में काफी ज़्यादा बग देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर मेरे क मिलने लेते हैं, Ampere of Magnus का जो एक ओर स्कूटर तूटा था, आज से काफी टाइम पहले मैंने वीडियो बना कर डाला था, उसमें कमेंट आया है, भाई मेरे वाले का पूरा ड्रम ब्रेक मारने पर तूट गया है, थर्टी फाइब की स्पीड पर वील जाम हो गया है, पार्ट वरांटी में नहीं है, ऐसा बता रहे है, डोंट बाई, Ampere Grievous विकल वेस्ट ओफ मनी, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Ampere Magnus की काफी ज़्यादा कंप्रेंट देखनों को मिल रही है, तो इसी तरह के से अगर प्र यहाँ पर दिल्ली में 55,000 रुपीज है, जबकि उसके बाद में आपको सबसीड़ी भी मिलेगी, तो आप देखी सकते हैं काफी कम रेट यहाँ पर दिल्ली में है, बाकि अधर स्टेट में काफी ज़्यादा यहाँ पर प्राइस देखनों को मिल रहा है, तो हर एक स्टेट में यहाँ पर काफी ज़्यादा ओला इसमेन का प्राइस यहाँ पर बढ़ गया है, नेक्स्ट यहाँ पर एक रूर कम लेते हैं, अब EV स्कूटर नहीं लोगा, पेट्रोल स्कूटर ही ठीक है, तो यहाँ पर EV सेल रिपोर्ट आने के बाद में सभी का मून यहाँ पर ओफ ह हो गया है, क्योंकि इतनी सेल डाउन होई है इनकी, और दूसरा इनके जो प्राइस है, वो भी काफी ज़्यादा आस्मान चूर है, जिसकी वज़े से अब सब EV नहीं लेने वाले हैं, और यहाँ पर पेट्रोल पर ही रहने वाले हैं, नेक्स्ट यहाँ पर एक और कम लेते ह है, लेकिन जब आप और प्राइस जुक्सी चेक करेंगे, तो यहाँ पर 20-25,000 रुपे का डिफरेंस देखन को मिलता है, हाला कि इतना डिफरेंस होना नहीं चाहिए, क्योंकि दिल्ली में भी मैंने जब पूछा था, तो इनका जो 20-25,000 रुपे एक्स्टा ले रहे थे, प ध्याएकर लेते हैं, जो की काफ़ी चाहदा है, नेक्स टेना है, जुलाई स्कूटर घेड़ हो गया है, लेकिन ऐर्ड पर्रेंटी वो यहाँ तो यहाँ पर आगर आपके व टेंशन होती है, कि आपने जो पार्ट लगाया हुए, उसकी वज़े से अगर कोई वो वॉइड हो जाती है उसकी वजह से अगर problem आती है कोई भी accessory जो आपने लगाई हुई है but अगर उस decision की की वज़े से कोई भी नुकसान नहीं हूआ है या फिर scooter में कोई और problem है तो आपके इससरी से कोई भी problem नहीं होगी अगर आपको insurance में claim लेना है तो आप उस SS series को हटा दो तो ज़्यादा सही रहेगा उसके बाद आप दुबारा से लगा ले ना उसको तो यह थी दोस्तों इस अपते की EV news और आपके पूछ गए सवाल बागी दोस्तों वीडियो चलेगी तो प्लिज वीडियो को लाइक कर देना मैं मिलता हूँ आप से कोरेसी नई वीडियो में तब तक लिए स्टे सेफ और सेफ राइड